Hi everyone, good evening, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो शनिवार के दिन का ये वीडियो है और शाम का टाइम है, इस समय जो है पाँच बज रहे हैं। तो मैं यहाँ पे ना चावल साफ़ करने बैठ गई हूँ और काम स्टार्ट करने का सोचा था चार बजे से ही शुरू कर दूँगी, लेकिन नहीं हो पाया। मतलब वही है ना, सुबह जैसे आलस आता है ना, वैसे ही शाम के टाइम में भी जैसे हम रेस्ट कर लेते हैं, सो जाते हैं, तो उठने के बाद तुरंत जो है काम वगैरह करने का मन नहीं करता। और अभी पापा हैं नहीं तो मुझे जो है एकदम टाइम से चाय नाश्ता बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और कमेंट भी आप सबका आ रहा है कि कहाँ है पापा जी आपके और अब आपके साथ नहीं रहते हैं क्या? तो ऐसा नहीं है, साथ रहते हैं, मगर जो है अभी फ़िलहाल वो गए हैं, मेरे देवर जो है गोरखपुर रहते हैं तो उन्हीं के साथ गए हुए हैं। तो मतलब उनका रहता है, कभी यहाँ रहते हैं, कभी वहाँ भी उन लोगों के साथ भी जाते हैं, जाना आना रहता है। ज़्यादातर टाइम यहीं पे रहते हैं, मतलब बीच बीच में घूमने फिरने के लिए जाते हैं, तो बस वही गए हुए हैं। तो बस यहाँ पे चावल साफ़ कर रही थी, तब तक ये भी आ गए। तो यहाँ पे चाय बनाई है अपने लिए और इनके लिए, और थोड़ा सा ना ये मुरमुरे और नमकीन ले लिया है। तो चाय के साथ ना कुछ न कुछ थोड़ा बहुत चाहिए होता है, तो बस वही मुरमुरे वगैरह लेके और चाय पीने के बाद अभी यहाँ पे ये जीरा भून रही हूँ। तो जीरा पाउडर भी ख़त्म हो गया है, तो उसके लिए जो है यहाँ पे जीरा डाल दिया है। तो उसको भुनने के बाद निकाल के रख दिया है ठंडा होने के लिए। और अभी फिर लग गई थी चावल को साफ़ करने में, तो दो बास्केट जो है, बड़ा वाला बास्केट, थाली के नीचे जो बास्केट रखी है ना, उससे दो बास्केट मैंने साफ़ कर दिया है। तो अब जो है हफ्ते दस दिन आराम से ये चलेगा। और फिर आ गई हूँ, ये ठंडा हो गया था जीरा, और इसके साथ ना जीरा भुनने के बाद मैंने थोड़ा सा गरम मसाला भी आ, रोस्ट कर लिया था। भुनना नहीं होता है जीरा को, तो हल्का सा भुनते हैं हम, लेकिन ये गरम मसाला हल्का सा रोस्ट करना होता है, तो उसको भी किया है और दोनों को थाली में निकाल के रख दिया था। तो बस जीरा को पीस लिया है अच्छे से और यहाँ पे भर के रख दे रही हूँ। तो ये काम कुछ ऐसे हैं ना कि एक बार हम कर लेते हैं तो हफ्ते भर महीने भर जो है ना हमें फिर ये काम नहीं करने होते हैं, काम से इन कामों से छुट्टी हो जाती है। तो ये तो आराम से महीने भर चल जाएगा जो है जीरा पाउडर भी और ये गरम मसाला भी। पिछली बार तो गरम मसाला मैंने बनाया था तो मेरा दो महीने चल गया, तो बहुत ज़्यादा हो गया इस बार, लेकिन इसी वजह से कम बनाया क्योंकि ज़्यादा टाइम तक न रखने से ना इसका फ्लेवर भी थोड़ा सा मतलब ख़त्म हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा नहीं टाइम तक यूज नहीं करना चाहिए। पहले क्या होता था कि लोग जो है आ, सिल बट्टे पे मसाला वगैरह बिल्कुल ताज़ा पीसते थे, सब्ज़ी बनाते थे, तो देखिए सब्ज़ी वगैरह पहले की टेस्टी बनती थी। अब भी मतलब ऐसा नहीं है, हम लोग को सब काम जो है तुरंत जो है रेडी चाहिए, कम मेहनत वाला चाहिए तो अब उसमें थोड़ा टेस्ट में तो फ़र्क आ ही जाएगा। और जल्दबाजी भी रहती है, टाइम भी अब नहीं है उतना, पहले रहता था कि थोड़ा सा समय रहता था, अभी जो है समय की बहुत कमी हो गई है। तो बस ये सारे मसाले मैंने पीस के और कंटेनर में भर दिए हैं। थोड़ा सा ये गरम मसाला हल्का सा भी ना तुरंत पीसने के बाद भर के डब्बा मतलब उसका ढक्कन बंद नहीं करना चाहिए, हल्का सा वो बनने लगता है, मॉइस्चर उसमें आ जाता है, भाप वगैरह बनता है, तो थोड़ा देर ठंडा हो जाएगा तो फिर बंद करके रख दूँगी। यहाँ पे मलाई भी निकाल दी थी तो ये बाउल भी भर जाता है, उसके बाद एक छोटा बाउल निकालती हूँ उसमें मलाई, जब वो भर जाता है ना तो उसके बाद मक्खन निकाल लेती हूँ। और आज शनिवार का दिन है, संडे को हम लोग मक्खन वगैरह नहीं निकालते हैं, मलाई का काम नहीं करते हैं संडे के दिन। और ट्यूसडे मतलब रविवार और मंगलवार दो दिन नहीं होता है, तो बस इसी वजह से मैंने आज ही निकाल के उसको रख दिया है गैस पे। और उसके बाद ना देखिए बारिश कितनी तेज़ स्टार्ट हुई, अभी तो स्टार्ट हुई है, उसके बाद और तेज़, यहाँ पे देखिए ये बहुत तेज़ बारिश हो गई और एकाएक आई, मतलब आ, कुछ चीज़ें जो है छत पे रखी हुई थी ना बिल्कुल भीग गई, एकाएक तुरंत तेज़ बारिश होने लगी जो है, लगा था नहीं कि बारिश होगी। मतलब बादल तो आजकल दिन भर ही रहते हैं, सुबह के टाइम मतलब कभी कभार धूप हो जाता है, नहीं तो बादल दिन भर ही रहते हैं। तो अब ऐसा मौसम हो गया है ना कि बारिश कभी भी हो सकती है। तो इधर मक्खन रख दिया है, हो रहा है, और यहाँ पे खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो आज खाना बनेगा सिंपल सी बिल्कुल दाल वाली खिचड़ी। इधर दो तीन दिन से हम लोग का खाना पीना थोड़ा सा ऑयली, मसालेदार, स्पाइसी सब कुछ हो गया है, तो बीच में ना थोड़ा सा सादा होना चाहिए। और सैटरडे भी आज है, तो शनिवार के दिन जैसे आ, कहा जाता है ना कि खिचड़ी बहुत जगह बनती है, मेरे मायके में तो हर सैटरडे को बिल्कुल नियम है, बनता ही बनता है। यहाँ पे सबको बहुत पसंद नहीं है, लेकिन अभी दो तीन दिनों से ऐसा खाना पीना हो रहा था ना, तो आज मैंने सोचा कि यही बना देती हूँ, तो ये भी बोले कि ठीक है बना दो। आ, थोड़ा सा मतलब चाहिए पेट को भी थोड़ा सा रेस्ट चाहिए होता है, हमेशा हम लोग ऐसे इस तरह की चीज़ें खाएंगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। तो बस खिचड़ी रख दी है और उसमें प्याज, टमाटर, मिर्च सब कुछ कट करके डाल दिया है। दाल वाली ही है, मतलब थोड़ा सा अरहर दाल लिया है, थोड़ा सा उड़द वाला दाल। और उसके बाद जो बर्तन शाम के धुले हुए थे उनको भी लगा दिया है। बीच में लाइट का आना जाना लगा हुआ है, लेकिन ये है कि इतनी तेज़ बारिश में भी ना लाइट आ रही है, नहीं तो ऐसा हो जाता है कि एकदम ही गायब हो जाती है। तो जब तक मैंने खाना बनाया तब तक लाइट थी, उसके बाद जब हम लोग सोने चले ना तब लाइट गई, और उसके बाद मतलब रात भर लाइट थी नहीं फिर। लेकिन इस टाइम पे आराम था कि मैंने काम सारा निपटा लिया। तो बर्तन भी जो थे सारे बर्तन भी धुल लिए, और यहाँ पे घी तब तक हो गया है तो इसको भी छान के रख ले रही हूँ। तो ये ना मैं अलग से कंटेनर में रख रही हूँ, ये टिफ़िन वाला जो ग्लास आता है ना उसमें, क्योंकि ये मलाई ना जब मैं नहीं थी तब से इन्होंने रखना स्टार्ट किया था। तो थोड़ा सा मतलब रहता है ना इन लोगों का हाथ साफ़ रहता नहीं है, मतलब जिस हाथ से खाना वगैरह उसी हाथ से दूध भी छू देना, और मैं बिल्कुल साफ़ रखती हूँ कि पूजा पाठ के लिए भी इस्तेमाल हो जाएगा। तो इस बार जो है अलग रख रही हूँ कि ये जो है खाने के लिए इस्तेमाल हो जाएगा। और अभी खाने वाले डब्बे में जिसमें से डेली हम लोग खाते हैं उसमें अभी मैंने दो दिन पहले ही भरा है, तो वो भी भरा हुआ है। तो इन दोनों टिफ़िन में रख दिया है। और तब तक यहाँ पे खिचड़ी देखिए बन के तैयार हो गई है। तो बस लहसुन और जीरा का तड़का लगा दे रही हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। सिर्फ ये तड़का लगा देने से ना इसका टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है, मतलब खिचड़ी का, चाहे मसाले वाली खिचड़ी हो या ये सिंपल सी, जीरा और लहसुन हींग का टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है जो है। तो बस इसमें छौंक डाल दे रही हूँ और तुरंत के तुरंत हम लोग खाना आ, खा लेंगे। तो आज सारा काम थोड़ा सा जल्दी हो गया, मतलब खिचड़ी बनाना था तो बहुत ज़्यादा टाइम लगा नहीं। और पाँच बजे से ना लगातार मैंने काम स्टार्ट किया था और दिमाग में था भी कि आज ये सारे काम मुझे निपटाने हैं। तो करीब आठ साढ़े आठ का टाइम हो रहा है, तब तक मैंने सारा काम जो है निपटा लिया। और खाना भी सोच के ही रखा था कि आज यही बनाना है, क्योंकि और एक्स्ट्रा काम हम अगर करने लगते हैं ना तो थोड़ा सा मतलब उस दिन खाना पीना में भी अगर उतना ही समय दें तो लेट बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरह का अगर हल्का फुल्का या सब्जी रोटी ही सिंपल सी बनानी होती है तब भी टाइम कम लगता है जो है। उसके अलावा कुछ और स्पेशल बनता है ना तो उसमें समय लग जाता है। तो बस हमने खाना खाया, दही लिया था, खिचड़ी और अचार, और बस उसके बाद यहाँ पे किचन वगैरह क्लीन कर ले रही हूँ। तो सारा काम फिनिश हो गया है, बस दूध वगैरह पीना बाकी है और बाकी सारे काम हो चुके हैं। और बारिश लगातार बाहर हो रही है, बिजली चमक रही है एकदम, तो अच्छा मौसम अच्छा हुआ है। और इसके बाद ना लाइट गायब हो गई थी, पूरी रात लाइट नहीं आई थी, लेकिन मौसम अच्छा था पूरी रात, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ये छोटा सा ब्लॉग आप सबको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching, good night.